गुजरात के मोरबी में एक बड़ा हादसा हुआ। एक पुराना पुल था जो पूरी तरीके से टूट गया और 132 से 134 लोगों की मौत की अब तक की खबर आ रही है। आ, सर, जिस तरीके से ये पूरा जो ब्रिज है, क्योंकि आप आ, इसको लेकर के आपने काफ़ी अध्ययन किया है, किताबों में भी आपने लिखा है, क्या एक वजह हो सकती है कि इस ब्रिज का टूटना और जिस तरीके से वो टूटा है, आ, साफ देखा जा रहा बहुत ज़्यादा लोग इसमें अभी दबे भी थे, ऑपरेशन भी चल रहा है।
जैसे आपने देखा होगा और दो दिन से सारी खबर भी आ रही है, वो काफ़ी पुराना, सौ साल से भी पुराना वो ब्रिज था। तो हर स्ट्रक्चर जिसको हम कहते हैं ब्रिज, यानी हर प्रकार स्ट्रक्चर की एक अपनी लाइफ होती है, एक अपनी ज़िंदगी होती है। और लगातार कई एजेंसीज ने उस स्ट्रक्चर को पहले से ही अनाउंस किया था कि वो काफ़ी डेलिकेट हो चुका है स्ट्रक्चर, और उसमें स्ट्रक्चर की रेगुलर मेंटेनेंस भी मुझे लगता है अलग अलग एजेंसीज कर रही थी। तो टेक्निकल एनालिसिस के बाद एग्जैक्ट कारण पता चलेंगे कि वो ब्रिज क्यों टूटा। लेकिन ये लगातार जब भी इस प्रकार के पुल के या स्ट्रक्चर के हादसे होते हैं तो ये बात बार बार सामने आती है कि जितना ज़रूरी हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है उतना ही ज़रूरी हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को मेंटेन और मैनेज करना भी है। जैसा कि आपने शायद आप जानते होंगे, मैंने जो किताब लिखी बिल्डिंग ब्रिजेस, उसमें हमने 2015-16 में मंत्रालय में जब मैं काम कर रहा था तो मंत्रालय में हमने एक Indian bridge management system develop किया। उस ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम का ऑब्जेक्टिव ही ये था कि नेशनल हाईवे पे कुल मिलाकर डेढ़ लाख से ज़्यादा छोटे बड़े स्ट्रक्चर्स हैं, उन स्ट्रक्चर का मेंटेनेंस हो, उन स्ट्रक्चर का मॉनिटरिंग हो। आज नई टेक्नोलॉजीज आई है, there are lot of structural health monitoring devices आए हैं जो आपके मोबाइल पर या एजेंसीज के कंप्यूटर पर कंटिन्यूस डेटा दे सकते हैं कि इस ब्रिज को कब मेंटेनेंस की ज़रूरत है, कितने मेंटेनेंस की ज़रूरत है, कब उसको बंद करने की ज़रूरत है, कब नया ब्रिज बनाने की ज़रूरत है। तो मुझे लगता है इस प्रकार की मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इस प्रकार के हादसों को टाला जा सकता है।
कैमरामैन गोपाल के साथ गौरव मिश्रा, न्यूज़ इंडिया, दिल्ली।